आज नगर परिषद में अविश्वास प्रस्ताव को लेकर के नहीं हो सकी बैठक। नगर परिषद अध्यक्ष शीला सहगल के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव में तेईस पार्षद बैठक में पहुंचे। ऐलनाबाद के एस डी एम अवकाश पर होने के चलते नहीं हो सकी बैठक। पार्षदों ने डी सी दरबार में बैठक की उठाई मांग। डी सी साहब ने दिया आश्वासन, एस डी एम के ड्यूटी ज्वाइन करने के बाद तय की जाएगी तारीख। आप देख रहे हैं अमर सिंह जानी की ये रिपोर्ट। ऐलनाबाद के एस डी एम अमित कुमार की छुट्टी के कारण आज सिरसा नगर परिषद प्रधान शीला सहगल के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव के दिन आज नगर परिषद में मतदान की बैठक निर्धारित की गई थी। बारह बजे पार्षद बैठक में पहुंच गए। प्रधान के विरोध में करीब तेईस पार्षद बैठक में पहुंचे। प्रधान शीला सहगल अपने समर्थक पार्षदों के साथ नदारद रही। वहीं एस डी एम के न आने के चलते बैठक स्थगित कर दी गई। पार्षदों ने इसी सिलसिले में उपायुक्त को ज्ञापन दिया और शीघ्र ही बैठक बुलाने की मांग की। शीला सहगल के विरोध में उतरे पार्षदों ने नैतिकता के आधार पर उन्हें त्यागपत्र की मांग की है।
हमने उन्नीस तारीख को उन्नीस छः दो हज़ार अठारह को हमने अविश्वास प्रस्ताव के लिए इक्कीस पार्षदों ने एफिडेविट दिए थे और डी सी साहब ने एस डी एम साहब की ड्यूटी लगाई। S D M S D M साहब ने और हमें छब्बीस को एजेंडा दिया था। अभी बारह तारीख को बारह सात दो हज़ार अठारह को जो आज की डेट है, हमें बारह बजे का टाइम दिया था। डेढ़ बज गया, अभी तक नहीं आए। और हमें ना तो उन्होंने ये बताया कि वो छुट्टी पे हैं या इलेक्शन होगा कि नहीं होगा। अब हम सीधा डी सी साहब के पास जा रहे हैं और अपना जो भी हम लेटर टाइप करवा के उनको दे रहे हैं। और प्रधान जी को ना प्रधान जी आए हमारे, कोई भी नहीं आया, कोई हमारे को उन्होंने बताया नहीं, किसी ने भी, कोई अधिकारी आके हमें नहीं बताया अभी क्या बात हुई, कैसे है, आपका आज इलेक्शन होगा कि नहीं होगा, वोटिंग होगी कि नहीं होगी। और हमारे तेईस पार्षद हम वेट कर रहे हैं।
हाँ जी, आज हम डी सी साहब से मिले हैं। आज हमारी मीटिंग थी, लेकिन जो एस डी एम साहब थे वो हमारे आए नहीं हैं और डी सी साहब ने हमें आश्वासन दिया है कि दो दिन में ही हमें डेट जो मिल जाएगी। आज की बैठक में हम इक्कीस बाईस पार्षद इकट्ठे हुए हैं और हम सब इकट्ठे हैं। हम अपने समय पर पहुंच गए, लेकिन जो हमारे एस डी एम साहब थे वो आए नहीं हैं। उन्होंने अपने कार्यभार नहीं संभाला, उनकी कोई फैमिली इशू थे इसलिए नहीं वो आ पाए हैं। इसी से हमने मांग की है कि भी हमारे जल्दी से जल्दी इस समस्या का हल निकाला जाए। हमें हमें आश्वासन दिया है कि हमारी जो मांग है वो पूरी दी जाएगी।
आज बारह तारीख हमें प्रशासन के द्वारा दी गई थी, जिसमें कि हमें अपना जो अविश्वास था वो प्रस्ताव पारित करवाया था, उसका मत दिखाना था, जिसमें से कि हम बाईस तेईस एम सी वहाँ प्रेजेंट थे, लेकिन किसी वजह से एस डी एम साहब आज नहीं आए आ पाए। जैसा कि प्रशासन ने हमें बताया कि वो उनके फैमिली इश्यूज़ थे, उस वजह से वो नहीं पहुँच पाए।
उसके अलावा आज प्रधान नहीं पहुंच पाई और कहीं ना कहीं नैतिकता के आधार पर उनको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, क्योंकि आज जो भी हुआ, बेशक आज मीटिंग कैंसिल ज़रूर हुई है, लेकिन आज उनको पता तो चला होगा कि आज हम एक साथ हैं और उसी के दबाव की वजह से शायद आज वो आए आ नहीं पाए। और अभी हम डी सी साहब से मिल के आए हैं, लेकिन उन्होंने हमें आश्वासन दिया है कि जैसे ही एस डी एम साहब अपना कार्यभार संभालेंगे वैसे ही हम आ, हमारा केस स्टडी किया जाएगा और उसके साथ ही आ, हमें डेट मिल जाएगी। और उन्होंने आश्वासन दिया है कि एक दो दिन में ही आपको डेट मिल जाएगी और उसके बाद जो भी प्रोसीजर होगा वो किया जाएगा।